संस्थान बड़ी ताकत के साथ, बड़ी पूंजी के साथ जिस तर्ज पर आगे बढ़ते हैं वह कुछ भी गंवाना नहीं चाहते हैं। और ये गाड़ी जब 10 जनपथ में घुसी, rahulgandhi उसी वक्त तकरीबन 1 घंटे 20 मिनट पहले वह दिल्ली के 10 जनपथ अपनी मां के साथ रहते, वहां से निकले और तकरीबन 25 किलोमीटर दूर गुरु तेग बहादुर कॉलोनी में चले गए, जहां पर राज मिस्त्री थे जो मिस्त्री का काम करते हैं, उनके बीच वो जाकर बैठ गए। यानी मुलाकात यहां पर Mukesh Ambani की soniagandhi से हो रही है और उनकी आंखें लगातार अपने बेटे अनंत के साथ आए थे, वो खोज रही थी rahulgandhi की, और rahulgandhi 25 किलोमीटर दूर दिल्ली के गुरु तेग बहादुर इलाके में मजदूरों के बीच बैठकर सीमेंट और गारे के साथ बैठे हुए थे। इन दो तस्वीरों ने एक झटके में जतला दिया कि भारत की बदलती राजनीति में इस देश के कॉरपोरेट को अब यह एहसास हो चला है कि मोदी सत्ता जाने वाली है। और मोदी सत्ता चूंकि अल्पसंख्यक में है, और एक क्षण के लिए दोबारा आपको 20 बरस पहले की स्थिति इसलिए याद करनी होगी, उस वक्त भी चंद्रबाबू नायडू बड़े क्रूशियल थे और ईनाडु टीवी ने जैसे ही ऐलान किया कि शाइनिंग इंडिया खत्म होने वाला है, चंद्रबाबू नायडू की राजनीति घूम गई। और 20 बरस के बाद उसी चंद्रबाबू नायडू के सहारे ही मोदी सत्ता चल रही है। अब इसके राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक परिणाम क्या होने वाले हैं, उससे पहले हमें लगता है इस तस्वीर को जरूर देखिए। एक तरफ 10 जनपथ में जाती हुई गाड़ियां और दूसरी तरफ मजदूरों के बीच बैठे हुए rahulgandhi. rahulgandhi की यह तस्वीर आपके जहन में जाहिर तौर पर यह सवाल खड़ा कर रही होगी कि राजनीति में तो पैसा चाहिए और पैसा कॉरपोरेट से ही मिलता है, लेकिन पहली बार इस देश ने कॉरपोरेट की पूंजी पर इस देश के इलेक्ट्रल बॉन्ड को लेकर जो सवाल खड़ा किया, उससे बड़ा करप्शन इस देश में इससे पहले कभी नहीं हुआ था कि तकरीबन 12, 13, 14 हजार करोड़ रुपया पॉलिटिकल पूंजी के तौर पर कॉरपोरेट से निकला हो और सुप्रीम कोर्ट उस पर कह दे कि यह दरअसल अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, गैर कानूनी है, और उसके बाद भी मोदी सत्ता ठसक के साथ कहे कि देखिए सुप्रीम कोर्ट को कहना पड़ा क्योंकि हमने ही तो बताया था। यह निर्लजता है या फिर इसी बात को लेकर rahulgandhi गुस्से में रहते हैं, क्योंकि वो जानते हैं इस देश की राजनीतिक गलियारे का रास्ता उस सड़क पर मिलता जरूर है जहां पर बड़ी-बड़ी गाड़ियां चलती हैं, लेकिन इस गली के भीतर के ऐसे टूटे फूटे घर भी हैं जहां पर इस देश का बहुसंख्यक समाज रहता है। और शायद इसीलिए उन्होंने अपनी राजनीति उस रास्ते पर लाकर खड़ी कर दी जहां पर इस देश का दलित, इस देश का आदिवासी, इस देश का ओबीसी पिछड़ा तबका, इस देश का मुस्लिम, अगर इन चारों तबकों को जोड़ दीजिए तो 90% आबादी आपको एक तरफ दिखाई देगी। और यह परिस्थिति भारत में कॉरपोरेट की किसी भी पूंजी के खिलाफ इसलिए है क्योंकि कॉरपोरेट और मोदी सत्ता के नेक्सस ने इस देश के भीतर में 5 किलो मुफ्त अनाज की परिस्थितियों को पैदा कर दिया। लेकिन सवाल ये नहीं है, सवाल तो उसके आगे का है। सवाल सबसे बड़ा यह है, क्या कॉरपोरेट को यह एहसास हो चला है अब जो चुनाव इस देश में होने वाले हैं उस चुनाव में bjp की राजनीतिक जमीन खिसक चुकी है, उसकी अपनी राजनीतिक विचारा धराशायी हो चली है, आरएसएस उसको साथ दे नहीं रहा है और सिर्फ मोदी के चेहरे के आसरे जो राजनीति इस दौर में की गई और खास तौर से महाराष्ट्र के भीतर कद्दावर नेता नितिन गडकरी को दरकिनार करना, शिवराज सिंह चौहान को मध्य प्रदेश में दरकिनार करना, राजस्थान के भीतर वसुंधरा राजे को दरकिनार करना और वो तमाम ऐसे छत्रप जो bjp की राजनीति को साधने के लिए कई बरसों से लगे रहे, उन सभी को खारिज करके सिर्फ एक चेहरे और एक व्यक्ति के इर्द गिर्द जब समूची राजनीति को चलाने लगे तो कॉरपोरेट उनके हक में खड़ा था बीते 10 बरस से, इससे कोई इनकार नहीं करेगा। लेकिन इसी बात को rahulgandhi ने यह कहकर पकड़ा कि दरअसल लोकतंत्र का मतलब क्या होता है, संविधान का मतलब क्या होता है, संविधान में समाजवाद और बराबरी के हक का जिक्र क्यों है, इस देश के गरीब पिछड़ों को क्यों यह समझने की जरूरत है, और एक झटके में वो पूरे कॉरपोरेट की पूंजी इस चुनाव में कोई मायने ही नहीं रखी। जरा कल्पना कीजिए, congress के खातों को बंद कर दिया गया, सील कर दिया गया, कर्मचारियों को देने के लिए पैसा तक नहीं था। यानी कॉरपोरेट जो मुगालता इस देश में राजनीति के जरिए पाली रही है कि अगर हम पैसा देंगे तो यह चुनाव जीतेंगे और उसके बाद चुनाव जीत जाएंगे तो वह हमारे पैसे के एवज में सत्ता की मलाई हमें देंगे। प्रधानमंत्री मोदी के काल में लगभग 13 बड़े कॉरपोरेट हाउसेस के पास इस देश के लगभग 22 पीएसयूज को बेचा गया, लेकिन सिर्फ तीन बड़े कॉरपोरेट के हक में इस देश के 18 पीएसयू बेच दिए गए। मोदी सरकार ने कोई पीएसयू खड़ा नहीं किया, बल्कि तमाम पुराने पीएसयू को बेचना शुरू किया और कौड़ियों के मोल ही नहीं बेचा, बल्कि इस देश के तमाम मंत्रालयों के मोनेटाइजेशन की दिशा में मोदी सरकार ने निर्णय लिया। इस देश के कॉरपोरेट द्वारा लिए गए कर्ज की माफी, जो तकरीबन 16 लाख करोड़ की है, उसको रिटर्न ऑफ कर दिया, बैंक बुक से गायब कर दिया और बैंकों को मजबूती के साथ ये बताने में लग गए कि देखिए उनको मुनाफा हो रहा है, डिविडेंड देंगे वो, और इसीलिए अब वो बैंकों के मर्जर के बाद उनके प्राइवेटाइजेशन की दिशा में बढ़ेंगे, जिसका जिक्र हमने कल आईडीबीआई बैंक के साथ किया था, जिसको ये बेचने की दिशा में बढ़ चुके हैं, क्योंकि उनकी हिस्सेदारी सरकार और एलआईसी को मिला दीजिएगा तो 98% हिस्सेदारी इन्हीं की है, इसमें से 67% ये बेचना चाहते हैं।